आप देख रहे हैं संजीवनी डॉक्टर प्रताब चोहान के साथ और अब वक्त है सेहत की संजीवनी का डॉक्टर चोहान ऐसी कौन सी वो पांच चीजे हैं जो हमारी इम्मुनिटी को बढ़ाती है बहुत अच्छा प्रशन है क्योंकि इम्मुनिटी का बड़ा जो है आजकल क्रेज है लोगों में बहुत परचार भी है हम अगर देखें तो इम्मुनिटी का मतलब है जो हमारे शरीर में एक ओजस होता है एक वाइटल फ्लूइड होता है और अगर आप कोई चीज खाते भी है इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए इसलिए समझा रहा हूं कि आप बहुत सारे सप्लिमेंट हो सकता है खा रहे हो लेकिन उसका पाचन बहुत जरूरी है उसको पचना चाहिए पचेगा नहीं तो धातू नहीं बनेंगे धातू नहीं ब प्राश है उसका सेवन आप कर सकते हैं दूसरी चीज आपने सुनाओगा आजकल बहुत पॉपलर है पूरी दुनिया में अश्वगंदा अश्वगंदा की टेबलेट्स मिलती है जीवा में भी बहुत अच्छी वह आप सेवन कर सकते हैं महिलाओं के लिए शतावरी बहुत अच्छी है वो भी बड़ी अच्छी एक तरह से इम्मुनिटी बूस्टर हम उसको कह सकते हैं इसके अलावा शिलाजीत बहुत ही एक अच्छा एक रसाइन है आईरवेद में शिलाजीत कैपसूल हमारे हैं जीवा में भी मिलते हैं उनको आप सेवन कर सकते हैं ये शारिरिक एक बल के साथ साथ मेंटल लेवल पर नींद बहुत जरूरी है ये भी एक तरह की इम्मिनिटी बूस्टर है अच्छी गहरी नींद और मन की प्रसंदता, मन को खुश रखना तो थोड़ा सा प्रणायम करें योग करें, थोड़ी व्यायाम करें एक्सरसाइज करें, उससे आपकी इम्मिनिटी बढ़ेगी, और फाइनली बहुत इंपोर्टन्ट है कि आपकी आत्मा भी प्रसंद रहनी चाहिए, जीवा मेडिटेशन हर दिन करें और आत्मा को प्रसंद रखें जीवा की फेस्बूक के जरिये भी जीवा से जुड़ सकते हैं जीवा की फेस्बूक आईटी है www.facebook.com स्लाश जीवा आयरुवेदा और यूटीव पर जीवा शोज देखना ना भूले और आज ही जीवा का यूटीव चैनल सब्सक्राइब करें जो है www.youtube.com स्लाश जीवा आयरुवेदा सेहत मन रहने के लिए आयरुवेद से जुनना अच्छा खाना अच्छा सोचना और संजीवनी हर रोज देखना बेहत जरूरी है तो कल फिर होगी सेहत की बात डॉक्टर प्रताप चोहान के साथ नमस्कार नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखके रहिए योज्स 24